कमाल आर खान के निशाने पर कई कलाकार रहते हैं। इस बार KRK ने कंगना रनौत की निजी जिंदगी पर एक बड़ा आरोप लगाया है। कंगना रनौत का नाम उन्होंने लव जिहाद से जोड़ दिया है। KRK ने दावा किया है कि कंगना रनौत इमरान नाम के एक लड़के को डेट कर रही हैं। कंगना रनौत को लेकर KRK ने एक ट्वीट किया। बाद में हंगामा होने के बाद KRK ने ट्वीट डिलीट भी कर दिया। अपने इस ट्वीट में कमाल आर खान ने लिखा था कि कंगना रनौत इमरान खान नाम के एक शख्स को डेट कर रही हैं। KRK ने अपनी बात को सही साबित करने के लिए इस लड़के के साथ कंगना रनौत की दो फोटो भी पोस्ट की हैं, जिसमें कंगना रनौत एक लड़के को गाल पर किस करती हुई नजर आ रही हैं। कमाल ने लिखा है कि ब्रेकिंग न्यूज, कंगना रनौत इमरान नाम के एक इजिप्टियन लड़के को डेट कर रही हैं। ये तो लव जिहाद है दीदी, आपसे ये उम्मीद नहीं थी। देर रात आठ बजे KRK ने ये पोस्ट शेयर किया और फिर अचानक से KRK ने इसे डिलीट भी कर लिया। ट्विटर पर एक्ट्रेस राधिका आप्टे को बॉयकॉट करने को लेकर ट्रेंड चल रहा है। चौंकाने वाली बात तो यह है कि ना ही राधिका आप्टे की कोई फिल्म रिलीज हुई है और ना ही किसी प्रोजेक्ट को लेकर वो चर्चा में चल रही हैं। इसका कारण तो कुछ और ही है। राधिका आप्टे पर भारतीय सभ्यता को चोट पहुंचाने को लेकर भी कई तरह की बातें की जा रही हैं। राधिका की ये तस्वीर काफी चर्चा में है और सुबह से ही सोशल मीडिया पर लगातार वायरल हो रही है। राधिका आप्टे ने वेब सीरीज में भी कई बार ऐसे सीन्स दिए हैं जिसको लेकर लोग लगातार पोस्ट कर रहे हैं। दरअसल राधिका आप्टे पर अश्लीलता फैलाने का आरोप लगाते हुए सोशल मीडिया पर लोग उनको जमकर खरी खोटी सुना रहे हैं। हालांकि इस मामले को लेकर राधिका आप्टे की तरफ से किसी तरह का बयान सामने नहीं आया है। लोग अभिनेत्री को बायकॉट करने की मांग कर रहे हैं। एक्ट्रेस अमीषा पटेल अक्सर अपने बोल्ड अंदाज के चलते सुर्खियों में रहती हैं। आजकल वे बैक टू बैक ढेर सारी बिकनी और सेक्सी फोटोज इंस्टाग्राम पर शेयर कर रही हैं। साथ ही बोल्ड वीडियो भी सोशल मीडिया पर उनकी देखने को मिलती है। अमीषा पटेल इन दिनों बेशक फिल्मों से दूर हो, लेकिन अपनी बोल्डनेस वाले अवतार के चलते वो आज भी टॉप एक्ट्रेस को फेल करती हैं। सोशल मीडिया पर अमीषा पटेल के लाखों फैंस हैं जो उनकी तस्वीरों को पसंद करते हैं और उनकी सोशल मीडिया पर तारीफ भी करते हैं। हाल में ही अमीषा पटेल की फिल्म गदर एक प्रेम कथा को 22 साल पूरे हुए। इसका सेलिब्रेशन एक्ट्रेस ने सोशल मीडिया पर भी किया। अमीषा ने साल 2000 में फिल्म कहो ना है प्यार है से बॉलीवुड में डेब्यू किया था। इस फिल्म में ऋतिक रोशन के अपोजिट अमीषा ने काम किया और फिल्म दर्शकों के बीच खूब लोकप्रिय हुई थी। अमीषा पटेल का नाम बेशक बॉलीवुड फिल्मों के सफर में कई अभिनेताओं के साथ जुड़ा हो, लेकिन 45 की उम्र में भी अमीषा अभी भी कुंवारी हैं।
सलमान खान और कैटरीना कैफ स्टारर फिल्म टाइगर 3 की शूटिंग जोर शोर से जारी है। मुंबई में शूटिंग खत्म करने के बाद फिल्म की टीम 18 अगस्त को रूस के लिए रवाना होगी। रिपोर्ट्स की माने तो आदित्य चोपड़ा ने पूरी टीम के लिए एक जंबो चार्टर बुक किया है। फिल्म का इंटरनेशनल शेड्यूल रूस के साथ शुरू किया जाएगा। इसके बाद छह अलग अलग इंटरनेशनल लोकेशन पर शूटिंग होनी है। फिल्म का इंटरनेशनल शेड्यूल 45 दिनों का रखा गया है। सबसे पहले पूरी टीम रूस पहुंचेगी, जहां कुछ हाई ऑक्टेन एक्शन सीक्वेंस की शूटिंग की जाएगी। फिल्म के निर्देशक मनीष शर्मा इस शेड्यूल के लिए पिछले कुछ महीनों से तैयारी कर रहे थे। वहीं आदित्य चोपड़ा भी इंटरनेशनल शेड्यूल को लेकर पूरी सावधानी बरत रहे हैं। फिल्म से जुड़े सूत्रों के अनुसार टाइगर 3 के इंटरनेशनल शेड्यूल के लिए सलमान और कैटरीना सबसे पहले रूस में हाई ऑक्टेन सीक्वेंस की शूटिंग करेंगे और फिर उसके बाद वे तुर्की और ऑस्ट्रिया रवाना होंगे। फिल्म की शूटिंग काफी बड़े स्तर पर की जा रही है। तमिल अभिनेता आनंद कन्नन की मौत हो गई है। वे 48 साल के थे। कन्नन पिछले काफी लंबे वक्त से कैंसर से जूझ रहे थे। उनके करीबी दोस्त और निर्देशक वेंकट प्रभु ने सोशल मीडिया के जरिए आनंद कन्नन की मौत की जानकारी दी है। प्रभु ने ट्वीट किया कि एक बेहतरीन दोस्त, बेहतरीन इंसान अब नहीं रहा। उन्होंने आनंद की तस्वीर साझा करते हुए अपनी संवेदनाएं व्यक्त की। आनंद 1990 के दशक के लोकप्रिय अभिनेता थे। उन्होंने कई लोकप्रिय तमिल शो होस्ट किए। उन्होंने करियर की शुरुआत सिंगापुर वसंतम टीवी से एक्टर और होस्ट के तौर पर की थी। इसके बाद सन म्यूजिक के साथ उन्होंने वीडियो जॉकी के तौर पर काम किया। फिल्मकार वेंकट प्रभु ने उनके साथ सरोजा फिल्म में काम किया है। आनंद की मौत से तमिल फिल्म इंडस्ट्री में शोक की लहर है।